Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर बीती रात यहाँ पर kritika से थोड़ी देर के लिए दूर क्या हो गया armaan और जाकर payal के पास क्या बैठ गया। पूरी तरीके से जल भुनकर राख हो गई kritika और kritika ने बड़ा कदम उठा डाला। क्या किया kritika ने ऐसा, सुनकर आप भी हो जाएंगे हैरान। चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे, लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, bigg Boss के घर में बीती रात यहाँ पर payal काफ़ी ज़्यादा उदास थी, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थी। उसको अपने बच्चों की याद आ रही थी और हमने देखा है अक्सर kritika को बच्चों की याद आए ना आए, payal को बच्चों की याद ज़रूर आती है। और ऐसे में जिस तरीके से बीती रात armaan ने बार-बार payal को इग्नोर किया था, तो वो payal के मूड को ठीक करने के लिए payal के साथ रात को बेड पर लेट गया और ऐसे में kritika ने बड़ा कदम उठा डाला। वेल, kritika लेटी हुई थी, वहां पर सना मकबूल भी थी, armaan भी था और payal भी थे। ये चारों के चारों बैठकर बातें कर रहे थे। लेकिन बाद में जब armaan kritika की जगह payal के ज्यादा करीब होकर बैठने लगा तो ऐसे में kritika उदास हो गई और वो अपने साथ सना मकबूल को लेकर अलग बेड पर चली गई और armaan से कहने लगी कि अगर आज तुम्हारा मन payal के साथ ही सोने का है तो यहीं सो जाओ, वैसे भी बहुत दिन हो गए तुम payal के साथ नहीं सोए हो। यहाँ पर armaan ने कहा, तू बुरा मान गई क्या? जिस पर kritika हंसने लगी और कहती, नहीं नहीं, मैं बुरा कहाँ मानती हूँ, और वो वहां से चली गई। आपको बता दें कि पांच मिनट तक armaan बैठा तो payal के पास था, लेकिन देखता kritika को रहा और ऐसे में तंग आकर payal ने कह ही दिया कि जाओ तुम जाकर सो जाओ उसके पास, उसको बुरा लग रहा होगा, जाओ, और वैसे भी तुम्हें यहाँ पर नींद नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पर रोशनी जो आती है। जबकि हम आपको बता दें कि उस बिस्तर पर जहाँ पर सो रही थी payal मलिक, वहां पर जरा सा भी उजाला, जरा सी भी रोशनी नहीं थी। और ऐसे में armaan ने कहा प्यार से, हाँ मुझे पता है तू बहुत समझदार है, चल जाता हूं मैं, और ये कहकर चला गया वहां से armaan मलिक। वेल, दोस्तों, आपको क्या है लगता, क्या आपको नहीं लगता कि बार-बार payal kritika के लिए कुर्बानी देती है और फिर यहाँ पर kritika इस कुर्बानी को हर बार समझती भी नहीं है? वेल, आप अपनी राय जरूर लिखें। इसका मतलब payal झूठी खुशी दिखाती है फैंस को। आप अपनी राय लिखें, वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।